आज हम आपको बताने जा रहा है आंवला के बारे में, जिसके सेवन करने से मिल जाता है अनेक बीमारियों से छुटकारा। जी हाँ, आंवला हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। बता दें कि आंवला कोई आम फल नहीं है, यह तो एक औषधीय फल है। आंवला में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। यह अनगणित रोग लाभों से परिपूर्ण है। इसमें कई स्वास्थ्य लाभदायक पोषक तत्वों एवं खनिज पदार्थ मिश्रित हैं। आंवला विटामिन C का प्रचुर स्रोत है। इसके अतिरिक्त यह बहुमूल्य फल कैल्शियम, लोहा, फास्फोरस, पोटेशियम, जिंक, कैरोटीन, प्रोटीन, विटामिन ए, ई और बी कॉम्प्लेक्स, फोलेट, सोडियम, संतृप्त वसा, फाइबर आहार एवं और भी बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर है। इसलिए हर मर्ज की दवा भी कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं इसके फायदे। आँखों से संबंधित बीमारी के लिए बहुत फायदेमंद है। आंवला आँखों की दृष्टि को या ज्योति को बढ़ाता है। मोतियाबिंद में कलर ब्लाइंडनेस, रतौंधी या कम दिखाई पड़ता हो तो भी आंवला का जूस फायदेमंद है। आंखों के दर्द में भी काफी फायदा होता है। आंवला हड्डियों के लिए उत्तम बताया गया है। आंवला के सेवन से हड्डियां मजबूत और ताकत मिलती हैं। आंवला के सेवन से ऑस्टियोपोरोसिस और आर्थराइटिस एवं जोड़ों के दर्द में भी आराम दिलाती हैं। भोजन को शरीर का ईंधन कहा जाता है, परंतु बिना स्वस्थ एवं मजबूत दांतों के हम अन्न का भक्षण करने के लिए अयोग्य हैं। तो यदि आप दांतों को और स्वस्थ और मजबूत बनाना चाहते हैं तो रोज आंवला के कसे हुए पदार्थ चबाएं। आंवला तनाव से छुट्टी दिलाता है। आंवला के सेवन से तनाव में आराम मिलता है, अच्छी नींद आती है। आंवला के तेल को बालों के जड़ों में लगाया जाए तो कलर ब्लाइंडनेस से छुटकारा मिलता है, सर को ठंडा रखता है और राहत देता है। आंवला गले को भी तंदुरुस्त रखने में सहायता करता है। अदरक के जूस के साथ इसका सेवन करने से गलशोथ एवं थायराइड जैसे विकारों से मुक्ति मिलती है। आंवला हृदय को आरोग्य रखने का भी एक सबल तरीका है। यह मधुमेह को दूर कर आपकी जिंदगी को मधुमय बना देता है। यह रक्तचाप को नियंत्रण में रखता है और हृदय रोग एवं दिल के दौरे से बचाव करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।